नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है विक स्टॉक स्कूल। सो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Idea share के बारे में, जो कि लगभग दो परसेंट से ज़्यादा हमको आज के दिन इसमें गिरावट देखने को मिली है। सो पिछले दिन के जैसे ही हमको आज के दिन भी इसमें एक रेड कैंडल देखने को मिली है। आप देखिए लगभग यहाँ पे जो पिछले दिन हमको एक रेड कैंडल देखने को मिली थी उससे थोड़ी हमको ज़्यादा बड़ी ही आज के दिन भी रेड कैंडल देखने को मिली है। साथ में आप देखिए इसकी विक भी यहाँ पे थोड़ी सी बनी हुई है, सो लोअर लेवल से थोड़ी सी इसमें रिकवरी भी हमको देखने को मिली है। लेकिन क्योंकि आप देखिए यहाँ पे पिछले तीन दिन से जैसे ही यहाँ पे शेयर जो है वो ऊपर की ओर जाता हुआ हमको देखने को मिल रहा था, उसमें हमको यहाँ पे वॉल्यूम की कमी देखने को मिल रही थी और आज दो दिन हमको यहाँ पे गिरावट देखने को मिली है। तो आप देखिए हमको वॉल्यूम के साथ इसमें गिरावट देखने को मिली है, जो कि यहाँ पे आइडिया के लिए एक चिंता का विषय हो सकता है। सो यहाँ से शेयर जो है वो नीचे की ओर कितने लेवल तक यहाँ पे आ सकता है, किस लेवल के आसपास इसके यहाँ पे सपोर्ट बने हैं और क्या-क्या चार्ट पैटर्न हमको इसके अंदर देखने को मिले, जिसकी वजह से आप आइडिया के अंदर कोई भी अगर पोजीशन वगैरह लेना चाहते हैं तो किन लेवल्स के ऊपर आप यहाँ पे इसमें अच्छी पोजीशन ले सकते हैं, ताकि आपका जो रिस्क है वो कम से कम यहाँ पे हो सके। और जो लोग यहाँ पे लोअर लेवल्स के आसपास इसके अंदर बने हुए हैं उनको यहाँ पे अब भी आने वाले दिनों के अंदर क्या-क्या यहाँ पे करना चाहिए, क्या उनको होल्ड वगैरह करना चाहिए या इस शेयर से निकल जाना चाहिए, उसके बारे में हम पूरी वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। सो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सो जो लोग मेरे चैनल पे नए आए हैं वो कृपया यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, आप यहाँ पे सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं, ताकि ऐसी वीडियो मैं आपके लिए और भी लाता रहूँ, जो भी मेरी वीडियो हो उसकी नोटिफिकेशन आप तक आराम से पहुँच सके। सो सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे पिछले दो दिन के हिसाब से। आप देखिए पिछले दो दिन लगभग यहाँ पे शेयर जो है आप देखिए दो दिन तीन दिन ऊपर की ओर गया और इसका जो यहाँ पे इस लेवल के आसपास इसने क्लोजिंग दी थी। और आप देखिए ग्यारह रुपये पैंसठ पैसे के आसपास, उसके बाद आप देखिए ग्यारह रुपये पैंसठ पैसे से अगले दिन यहाँ पे हमको गैप डाउन देखने को मिला। उसके बाद शेयर ऊपर की ओर जाने की कोशिश की लेकिन नहीं जा पाया। फिर से हमको यहाँ पे एक काफ़ी यहाँ पे आप देखिए वॉल्यूम के साथ इसमें सेलिंग देखने को मिली। उसके बाद अगले दिन हमको गैप अप आज के दिन देखने को मिला, लेकिन फिर से यहाँ पे ऊपर की ओर आप देखिए बहुत ही कम यहाँ पे ऊपर की ओर गया है और फिर से यहाँ पे लगातार शेयर जो है वो नीचे की ओर हमको आता हुआ देखने को मिला। एक और चीज़ आप देखिए यहाँ पे मैंने आपको कहा था कि जब भी इसके अंदर यहाँ पे पहले के दिन आप देखिए पहले इस लेवल के जब भी इसमें हमको बाइंग देखने को मिलती तो वॉल्यूम के साथ देखने को मिलती थी, लेकिन यहाँ पे सेलिंग जो थी वो यहाँ पे हमको थोड़ी कम देखने को मिल रही थी। लेकिन अभी यहाँ पे काफ़ी टाइम से सेलिंग भी हमको आप देखिए यहाँ पे सेलिंग के जब भी यहाँ पे सेलिंग आती है यहाँ पे जो यहाँ पे वॉल्यूम है वो भी यहाँ पे इंक्रीज होता हुआ हमको देखने को मिलता है। और अभी हम इस लेवल के आसपास देखिए हमको यहाँ पे बाइंग के अंदर इतनी यहाँ पे वॉल्यूम नहीं देखने को मिल रहा है। इस कैंडल के अंदर हमको ज़रूर वॉल्यूम देखने को मिला था, लेकिन उसके बाद आप देखिए यहाँ पे लगातार हमको सेलिंग इसके अंदर देखने को मिली है। लेकिन आप देखिए इस लेवल के आसपास हमको यहाँ पे सेलिंग के अंदर जो यहाँ पे वॉल्यूम है वो थोड़ा यहाँ पे डिक्रीज होता हुआ ज़रूर देखने को मिला, लेकिन पिछले आज के दिन और पिछले दिन के हिसाब से शेयर नीचे की ओर तो ज़रूर आ रहा है, लेकिन हमको यहाँ पे वॉल्यूम भी यहाँ पे बढ़ता हुआ देखने को मिला, जो कि यहाँ पे हम कहेंगे कि चिंता का विषय हो सकता है। वॉल्यूम के साथ यहाँ पे शेयर जो है वो नीचे की ओर आता हुआ हमको देखने को मिल रहा है। तो इसका जो सपोर्ट बनता है वो लगभग आप देखिए अभी लगभग ग्यारह दस रुपये और साठ पैसे के आसपास एक इसका यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनता है। एक और चीज़ यहाँ पे आप देखिए सो इसने यहाँ पे जब से इसने अपना हाई लगाया तब से आप देखिए इसी ट्रेंड लाइन के अंदर अंदर यहाँ पे ये चल रहा है आइडिया का शेयर। पहले इसके ऊपर इसने हाई बनाया, फिर आप देखिए इस इस लेवल के आसपास इसने सपोर्ट लिया, फिर से थोड़ा ऊपर की ओर गया, फिर से यहाँ पे इसने इस जगह के ऊपर यहाँ पे अपना रेजिस्टेंस को यहाँ पे टच किया, लेकिन तोड़ नहीं पाया। उसके बाद आप देखिए फिर से इसी लेवल के आसपास हमको आता हुआ देखने को मिला। अभी तीन दिन हमको बाइंग इसमें ज़रूर देखने को मिली, लेकिन यहाँ पे काफ़ी बड़ी बाइंग हमको नहीं देखने को मिली। वॉल्यूम इसमें काफ़ी वॉल्यूम की हमको कमी देखने को मिली थी, जिसकी वजह से यहाँ पे शेयर जो है वो इस लेवल को यहाँ पे नहीं टच कर पाया और आधे से ही यहाँ पे नीचे की ओर आता हुआ हमको देखने को मिला। और दो दिन के वॉल्यूम के हिसाब से हम कहेंगे कि हमको यहाँ पे और भी इसके अंदर गिरावट देखने को मिल सकती है। और ये जो यहाँ पे ट्रेंड लाइन बनी हुई है इसके आसपास लगभग यहाँ पे आप देखिए इस ट्रेंड लाइन के हिसाब से और यहाँ पे ये जो इसका सपोर्ट एक बना हुआ था इसके हिसाब से हमको लगभग इसका जो अगला टारगेट है वो लगभग यहाँ पे दस रुपये और साठ पैसे तक आता हुआ देखने को मिल सकता है। और उसके बाद अगर दस रुपये साठ पैसे को यहाँ पे ये तोड़ता है तो इसका अगला टारगेट लगभग यहाँ पे दस रुपये पचास पैसे के आसपास होगा, जो कि बिल्कुल आसपास ही है। सो इस लेवल से यहाँ से हमको हो सकता है कि एक बाउंस बैक देखने को मिले, लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें तो पिछले एक डेढ़ महीने से यहाँ पे ये थोड़ा डाउन ट्रेंड के अंदर ही यहाँ पे ये बना हुआ है। सो अभी यहाँ पे मैं कहूँगा बाइंग की कोई पोजीशन नहीं बनती है। इस लेवल के ऊपर अगर यहाँ पे ये थोड़ा सपोर्ट लेता है और उसके बाद अगर यहाँ से शेयर थोड़ा ऊपर की ओर जाता है और हमको वॉल्यूम के साथ इसके अंदर बाइंग देखने को मिलती है तो हम यहाँ से इसमें बाइंग की यहाँ पे पोजीशन वगैरह बनाएंगे। क्योंकि यहाँ पे अगर मान लीजिए यहाँ पे शेयर फिर से इसी ट्रेंड जोन के अंदर यहाँ पे ये दोबारा चल सकता है, क्योंकि अगर इसके अंदर वॉल्यूम हमको नहीं ज़्यादा अगर देखने को मिलता, अगर वॉल्यूम हमको ज़्यादा देखने को मिलता है तो यहाँ से शेयर एक बार ऊपर की ओर जाएगा और इस लेवल को जब जैसे ही यहाँ पे वॉल्यूम के साथ अगर हमको यहाँ पे शुरू से ही इसमें वॉल्यूम की यहाँ पे वॉल्यूम ज़्यादा हमको देखने को मिलेगा तभी यहाँ से शेयर इस लेवल तक पहुँचेगा। और इस लेवल के बाद अगर इस लेवल को यहाँ पे तोड़ता है तब हम यहाँ से कहेंगे कि थोड़ा ऊपर की ओर जाने के इसके चांसेस है। लेकिन यहाँ पे इस लेवल को तोड़ने के लिए इसको यहाँ पे काफ़ी वॉल्यूम की भी ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे आप देखिए काफ़ी टाइम से यहाँ पे ये थोड़े थोड़ा डाउन ट्रेंड के अंदर ही अभी तक यहाँ पे आइडिया का शेयर जो है वो चल रहा है। सो अभी भी घबराने की बात नहीं है। लगभग यहाँ पे जो लोग निचले लेवल्स के ऊपर इसके अंदर पोजीशन वगैरह बना चुके हैं, अगर उनका व्यू लॉन्ग टर्म का अगर एक दो साल का है तब आप यहाँ पे मैं कहूँगा थोड़ा वेट कीजिए। यहाँ पे शेयर जो है वो लगभग एक दो साल के हिसाब से यहाँ पे ऊपर ज़रूर जाएगा। आपको यहाँ पे इस लेवल के ऊपर भी, भी आपने लोअर लेवल के ऊपर एंट्री की होगा आपको प्रॉफिट यहाँ पे ज़रूर होगा। अगर हम इसके आ, इसके अंदर आप यहाँ पे लगभग एक दो साल का लॉन्ग टर्म का व्यू अगर बना के रखेंगे, अगर आपका यहाँ पे शॉर्ट टर्म का व्यू है तब यहाँ पे मैं कहूँगा इस लेवल के तोड़ने के बाद आप देखिए एक और यहाँ पे ट्रेंड लाइन मैंने बनाई थी काफ़ी टाइम से, इसी ट्रेंड लाइन के अंदर अंदर ही यहाँ पे ये हमको दे, जाता हुआ देखने को मिला है। जब भी यहाँ पे ऊपर की ओर गया है यहाँ पे शेयर नीचे लेवल्स के आसपास, इस लेवल के आसपास इसने अपना सपोर्ट लिया है। फिर से आप देखिए इस लेवल के ऊपर गया, फिर से इस लेवल के आसपास इसने सपोर्ट लिया है। और उसके बाद अभी यहाँ पे इसका जो सपोर्ट बना हुआ है वो ये ट्रेंड लाइन के हिसाब से यहाँ पे लगभग दस रुपये साठ पैसे के आसपास यहाँ पे बना है। इसको अगर यहाँ पे ये तोड़ता है तो इसका अगला सपोर्ट ये ट्रेंड लाइन के हिसाब से लगभग इस लेवल के आसपास दस रुपये के आसपास यहाँ पे ये बन सकता है और दस रुपये से यहाँ से ये दोबारा रिवर्स हो सकता है इसी पैटर्न के अंदर। अभी भी यहाँ पे इसी पैटर्न के अंदर ही यहाँ पे रहा है। अभी जो इसका बड़ा यहाँ पे पैटर्न है वो लगभग ये वाला पैटर्न है। ये सिर्फ मैंने यहाँ पे बिल्कुल थोड़े बहुत शॉर्ट टर्म व्यू के हिसाब से यहाँ पे ये वाला पैटर्न बनाया है। सो यहाँ पे ये मैं कहूँगा कि अगर आपका यहाँ पे थोड़ा लॉन्ग टर्म का व्यू है तो आप इसी पैटर्न के हिसाब से यहाँ पे चल सकते हैं। इस लेवल को यहाँ पे टच करने के बाद अभी यहाँ पे लगभग दस रुपये तक यहाँ पे ये अपना लो बना सकता है। अगर मान लीजिए दस रुपये के नीचे यहाँ पे ये शेयर जाता है तो उसके बाद लगभग नौ रुपये का इसका यहाँ पे लो बनेगा, जो कि यहाँ पे मैं कहूँगा थोड़ा अभी यहाँ पे मुश्किल लग रहा है। अभी इसी जोन के अंदर अंदर ही यहाँ पे ये थोड़ा टाइम यहाँ पे टाइम ले सकता है, क्योंकि मार्केट काफ़ी यहाँ पे वॉलेटाइल हमको देखने को मिली है। इसकी वजह से यहाँ पे शेयर में हमको थोड़ी यहाँ पे और भी गिरावट देखने को मिल सकती है, क्योंकि मार्केट अभी यहाँ पे थोड़ा इसका व्यू जो थोड़ा हमको नेगेटिव देखने को मिल रहा है। सो इस लेवल के ऊपर जब भी यहाँ पे शेयर आएगा उसके ऊपर अगर यहाँ पे सस्टेन करता है तब आप इसके अंदर यहाँ पे पोजीशन बाय की ले सकते हैं, लेकिन अभी इस लेवल के ऊपर नहीं बाय की बनती है, क्योंकि जो लोगों का यहाँ पे व्यू शॉर्ट टर्म का है, मैं कहूँगा इसी ट्रेंड लाइन, ये जो ट्रेंड लाइन है वो यहाँ पे ज़्यादा रिलायबल रिलायबल है यहाँ पे। सो इसी के हिसाब से इस लेवल को यहाँ पे जब तक नहीं तोड़ेगा, इसके ऊपर यहाँ पे सस्टेन करेगा, तभी आप यहाँ पे बाय की पोजीशन बना सकेंगे इसके अंदर। और उसके बाद इसका टारगेट होगा वो लगभग यहाँ पे आप देखिए चौदह पंद्रह के आसपास यहाँ पे हमको लगभग दो तीन महीने हो सकता है इसमें थोड़ा ज़्यादा भी टाइम लग सकता है, क्योंकि यहाँ से शेयर ज़रूरी नहीं कि यहाँ से फिर से दोबारा ऊपर की ओर जाएगा। यहाँ से शेयर थोड़ा आप देखिए नीचे आने के बाद थोड़ा यहाँ पे कंसोलिडेट किया, उसके बाद यहाँ पे एक स्ट्रेंथ जब इसको मिली तब यहाँ पे शेयर थोड़ा ऊपर की ओर गया। सो ऐसा ही हमको यहाँ पे देखने को मिल सकता है। यहाँ पे लॉन्ग टर्म के व्यू के हिसाब से यहाँ पे मैं कहूँगा बिल्कुल यहाँ पे आप वेट कर सकते हैं, यहाँ पे आपको बिल्कुल यहाँ पे पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो लोग यहाँ पे शॉर्ट टर्म का व्यू बना के रखें उनको यहाँ पे मैं कहूँगा ये जो ट्रेंड लाइन को जब भी यहाँ पे ये तोड़ता है तब आप चाहें तो इस शेयर से निकल सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म के हिसाब से आप इसको रखिए, इतनी बड़ी क्वांटिटी मत खरीदिए, आप, आपको यहाँ पे लॉन्ग टर्म के अंदर ज़रूर इसके अंदर प्रॉफिट ज़रूर होगा। सो ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, नमस्कार। और नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा अपने आइडिया का शेयर किस लेवल के ऊपर यहाँ पे खरीदारी की है। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, नमस्कार।